सिवान में लोग मछली नहीं मगरमच्छ को पकड़कर खाने के फिराक में थे। गांव में नहर है तो वाजिब सी बात है कोई बाजार क्यों जाएगा मछली खरीदने, और जिस गांव में नदी नहर होता है वहां के लोग खुद को मछुआरे से कम समझते तो है नहीं। नाव देखते हैं न ताव, जब मन करे चल देते हैं नदी नहर के पास और जाकर मछली पकड़ने के लिए जाल बिछाकर बस बैठ जाते हैं सबसे बड़ी वाली मछली को पकड़ने के इंतजार में। सिवान में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। गांव के कुछ युवक शाम को मछली पकाकर खाने के पूरे प्लान में थे, लेकिन उनको क्या पता था जिसे वो खाने जा रहे हैं वो मछली नहीं बल्कि मगरमच्छ है। सुनकर ही अजीब लग रहा है, तो सोचिए उन लड़कों का क्या हाल हुआ होगा। तो आपको बताते हैं क्या है पूरा माजरा और क्या मछली पार्टी हुई है या फिर मगरमच्छ को ही पकाया गया है, बताते हैं सब कुछ। मगर उसके पहले नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे स्पेशल सेगमेंट अजब गजब में और मैं आपके साथ वंदना पांडे। लगता है मगरमच्छ का मन अब पानी में रहने से भर गया है, इसीलिए पानी से बाहर निकल वो निकल जा रहा है बार बार और ऐसे मामले दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। इस बार मामला बिहार के सिवान जिले से सामने आया है, जहां लोगों को लगा वो बड़ी मछली को पकड़ कर खाने के प्लान बना रहे होते हैं, लेकिन उन्हें जाल में जो फंसा था वो मछली नहीं मगरमच्छ था। इस बात से लोग अनजान थे। अब बस मगरमच्छ को बनाकर खाने का प्लान ही बना रहे थे, तब तक उनको मगरमच्छ का पूरा शरीर दिख गया और फिर लोगों की हालत खराब हो गई। ऐसे भी बिहार में कई ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जहां मगरमच्छ पानी से निकलकर गांव में घूमने लगता है और लोग घर में बंद हो जाते हैं। कहीं आने वाले समय में बिहार में ये ना हो जाए कि घरों में लोगों को बंद होना पड़ेगा और सड़क पर आपको मगरमच्छ नजर आएंगे। खैर खबर पर आते हैं तो सिवान जिले के गुठनी थाना क्षेत्र के धनौती और बहेलिया चंवर में बीते दिनों मगरमच्छ देखा गया है, जिसे देखने के बाद गांव के लोगों में मानो भूचाल आ गया। हुआ ये कि बहेलिया गांव के रहने वाले धर्मनाथ यादव करीब 20 सालों से मछली पकड़ने का काम करते हैं। उनका घर भी नहर के पास ही है। बीते दिनों वो घर पर ही थे, तभी गांव के कुछ युवक आते हैं और उनको एक बड़ी मछली उन्होंने पकड़ी है इसकी जानकारी देते हैं। अब धर्मनाथ यादव ने सोचा मछुआरा तो वो है, तो फिर बाकी के लोग कैसे बड़ी मछली को पकड़ सकते हैं। बाकी इन सब बातों से परे वो युवकों के साथ नहर के पास जाते हैं तो वहां जाल में फंसे मगरमच्छ, जिसे युवक मछली समझ रहे थे, उसके शरीर के पीछे का थोड़ा सा हिस्सा बाहर निकला हुआ था, जिसे लोग समझ रहे थे कि वो कोई बड़ी मछली है जो जाल में फंस चुकी है। लेकिन जब पास जाकर देखा गया तो वो मछली नहीं बल्कि मगरमच्छ निकला, जिसका आधा शरीर झाड़ी में था और आधा शरीर बाहर दिख रहा था, जिसे लोग मछली समझ रहे थे। बाकी अब मगरमच्छ हो या मछली, अगर जाल में फंसी है तो चर्चा तो पूरे गांव में होनी ही है।
बस वही हुआ, गांव में आग की तरह ये खबर फैल गई, मछली नहीं मगरमच्छ पकड़ा गया है, ये जान पूरा गांव उठकर चला आया देखने और शोर मचाना शुरू कर दिया गया। और फिर मगरमच्छ की जानकारी गांव के मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य, बीडीओ, सीओ और थानाध्यक्ष सभी लोगों को दी गई। और गांव में भी पूरे दिन बस मगरमच्छ और मगरमच्छ की ही चर्चा रही। बाकी वन विभाग को भी इसकी जानकारी दी गई और अधिकारी समय पर पहुंचकर मगरमच्छ को रस्सी से बांध लिया और गांव वालों को समझाया भी गया कि आगे से अब जब भी मछली पकड़ने जाएं, जब भी जाल बिछाकर बड़ी मछली के आने का इंतजार करें तो जरा संभल कर आप देख लीजिए कि वो बड़ी मछली है या फिर जो आप पकड़ कर बैठे हैं वो आपकी जान को खतरे में ना डाल दे। बाकी इस मगरमच्छ के बाहर आने से किसी की जान नहीं गई, क्योंकि मौके पर ही वहां अधिकारी पहुंच गए, मगरमच्छ को अपने कब्जे में कर लिया और वो लेकर वहां से चले गए। लेकिन अगर आप भी अगर मछली पकड़ने के शौकीन हैं तो फिर सोच समझ कर आगे से मछली पकड़ने जाइएगा। हर एक इंसान मछुआरा नहीं बन सकता, इसीलिए आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपके जाल में मछली ही फंसी है या फिर कोई बड़ा मगरमच्छ है। बाकी आप अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में बताइए। फिलहाल तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और लोग भी इससे समझदारी से काम ले आगे चलकर। इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Janta Junction. कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।